नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ pathology की इस मास्टर क्लास में बेसिक pathology के बारे में। इससे पहले मैंने आपको फार्मा पढ़ाया है। फार्मा की उस क्लास में आप लोगों का इतना इंटरेस्ट, आप लोगों का इतना विश्वास मेरे ऊपर जो दिखा है, उसी सीरीज में मैंने ये pathology की मास्टर क्लासेस शुरू की है। इसमें मैं जो pathology के बेसिक टर्म है, सेल इंजरी क्या है, सेल डेथ क्या है, सेल के एडेप्टेशन क्या है, इन्फ्लेमेशन क्या है, इन सारे विषयों पे बात करूँगा। और मेरी कोशिश रहेगी कि pathology को मैं आपको सिंपल से सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश करूँगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आपकी pathology के बारे में। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि pathology क्या है। तो pathology को जानने के लिए मैंने आपके सामने एक चार्ट क्लासीफाई किया है। इसके आधार पर pathology के जो डिफरेंट डिवीजन है उनके बारे में मैं बात करूँगा, या ये कह सकते हैं कि pathology की जो डिफरेंट ब्रांच हैं, क्योंकि आप जानते हैं pathology एक मेजर सब्जेक्ट है, एक वास्ट सब्जेक्ट है। इसमें हमने इसको अपनी सुविधा के आधार पर कन्वीनियंस के लिए कई हिस्सों में डिवाइड कर रखा है। तो सबसे पहले एक बार देखते हैं कि pathology क्या है। तो pathology में आप देख सकते हैं लिखा है, it is a branch of medical science that deals the cause, nature and effect of disease is called pathology. यानी किसी भी डिजीज के कॉजेस क्या होते हैं, उस डिजीज का नेचर क्या होता है और इफेक्ट ऑफ the disease क्या होता है, इसे हम pathology कहते हैं। यानी ये जो सिंपल डेफिनेशन है pathology की, सिंपल डेफिनेशन में आपको ये समझना है कि किसी भी डिजीज को कॉज करने वाले यानी उसके एजेंट क्या होते हैं, कोई बीमारी किस वजह से होती है, उस डिजीज का नेचर क्या है, उस डिजीज का इफेक्ट क्या होता है, इन सब की जो स्टडी हम करते हैं उसे हम pathology कहते हैं। अब आइए जानते हैं इस pathology के कुछ सब डिवीजन है, या हम ये कह सकते हैं कि pathology की कुछ सब ब्रांचेज हैं, इनके बारे में भी देख लेते हैं। तो pathology को सबसे पहले आप देखेंगे कि आपके सामने लिखा हुआ है कि हमने डिवाइड किया है एनाटॉमिकल pathology के अंदर। अब ये एनाटॉमिकल pathology है, इसको फर्दर दो हिस्सों में बांटा गया है, एक है आपकी हिस्टोपैथोलॉजी और एक है आपकी साइटोपैथोलॉजी। अब जैसा इसका नाम बता रहा है हिस्टोपैथोलॉजी, यानी हिस्टो टर्म जो यूज होता है आपके टिश्यू के लिए। तो अगर किसी डिजीज की हमें स्टडी करनी है, study of disease from the tissue, tissue का जो हम एग्जामिनेशन करके, यानी आप देखते हैं जो स्लाइड बनाकर माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करते हैं, हिस्टोलॉजी जो टिश्यू की देखते हैं, उसकी जो स्टडी होती है उसे हम बोलते हैं हिस्टोपैथोलॉजी। यानी सिंपली हिस्टोपैथोलॉजी वो ब्रांच है pathology की जिसके अंदर हम टिश्यू का एग्जामिनेशन करके उसमें देखते हैं कि ये नॉर्मल टिश्यू है या इसके अंदर कोई एबनॉर्मलिटी है, कोई डिजीज है। नेक्स्ट आपके सामने है साइटोपैथोलॉजी।
तो साइटोपैथोलॉजी में study of disease from the isolated cell, यानी सेल को आइसोलेट करके हम उसकी स्टडी करते हैं और उस सेल की कंपैरिजन हम नॉर्मल सेल से करते हैं, यानी नॉर्मल सेल है या सेल के अंदर किसी भी तरीके का कोई भी चेंज है, तो इस ब्रांच को हम साइटोपैथोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट जो इसकी ब्रांचेज है that is the haematology. तो जैसा नाम बता रहा है इसका, study of disease from component of blood, यानी ब्लड के आपके जो डिफरेंट कंपोनेंट होते हैं उनकी स्टडी के आधार पर डिजीज को फाइंड आउट करना आपका हेमेटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे माइक्रोबायोलॉजी, ये भी ब्रांच है इसकी। माइक्रोबायोलॉजी में जैसा आप देख रहे हैं study of microbes causing disease, यानी जो भी डिफरेंट डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स होते हैं उसकी जो स्टडी करते हैं, ये भी आपकी पैथोलॉजी की सब ब्रांच है जिसे हम माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है आपका इम्यूनोपैथोलॉजी, जैसा इसका नाम सजेस्ट कर रहा है, study of immune response associated with disease, यानी जो हमारा इम्यून रिस्पॉन्स है, इम्यून सिस्टम है, उसका किसी डिजीज के प्रति क्या रिस्पॉन्स होता है, यानी किस तरीके से ये डिजीज के प्रति रिस्पॉन्ड करता है, उसकी स्टडी को हम इम्यूनोपैथोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है आपका केमिकल पैथोलॉजी। केमिकल पैथोलॉजी के अंदर study of disease from chemical change in the tissue, यानी केमिकल क्या चेंज हुआ है टिश्यू के अंदर उसकी स्टडी जो हम करते हैं that is the chemical pathology. तो केमिकल पैथोलॉजी ये भी आपका पैथोलॉजी का सब ब्रांच है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जेनेटिक्स के बारे में। जेनेटिक्स में क्या देखेंगे, study of abnormal chromosome and gene, यानी अगर जो भी जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं उसमें जीन किस तरीके से प्रभावित होती है या आपके क्रोमोजोम या जीन किस तरीके से डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, इसकी स्टडी करते हैं। नेक्स्ट है आपकी study of effect of poison, यानी जो डिफरेंट पॉइजन्स होते हैं उसकी स्टडी हम जहां करते हैं that is the toxicology. उसके बाद हम बात करेंगे आपसे फॉरेंसिक पैथोलॉजी के बारे में, study of application of pathology for legal purpose, यानी अगर पैथोलॉजी का कोई लीगल एस्पेक्ट है तो उसकी स्टडी हम किसमें करते हैं, फॉरेंसिक पैथोलॉजी में करते हैं। ये जो डिफरेंट ब्रांचें हैं या सब डिवीजन है पैथोलॉजी के जो मैंने आपको बताए, अब फर्दर इनका हम एक एक करके समझेंगे इसको। अभी मैंने सिंपली यहाँ आपको इसका एक बेसिक क्लासिफिकेशन बताया है और पैथोलॉजी के बारे में बताया है कि पैथोलॉजी सिंपली है क्या। यानी अगर एक और तरीका देखें, यानी पैथोज माने आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, पैथोजन यानी डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म और लॉजी माने स्टडी, यानी जो भी डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी अगर स्टडी आप करते हैं जिस ब्रांच में, वो आपकी पैथोलॉजी कहलाती है। अब आगे मैं आपसे बात करूंगा, पैथोलॉजी के बाद हम बात करने वाले हैं what is the cell injury. Cell injury आप क्या है, सेल इंजरी के बारे में एक बार देखेंगे, यानी सेल इंजरी के क्या-क्या कारण होते हैं, इस पे मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले एक बार सेल इंजरी जान लेते हैं। सेल इंजरी क्या है? Cell injury is defined as type of damage occurring to the cell due to change in its internal और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, यानी सेल के एक्सटर्नल और इंटरनल एनवायरनमेंट में अगर कोई चेंज होता है और उसकी वजह से अगर सेल में कोई डैमेज होता है।
यानी आप सेल इंजरी को समझिए कि सेल इंजरी क्या है, यानी किसी भी प्रकार के चेंज की वजह से, चाहे वो इंटरनल चेंज हो या एक्सटर्नल चेंज हो, उसकी वजह से सेल के अंदर जो डैमेज होता है उसे हम क्या कहते हैं, सेल इंजरी कहते हैं। अब ये सेल इंजरी के कारण क्या है, तो इसके लिए आप एक बार सेल इंजरी के अगर कॉजेस के बारे में बात करें तो जो सेल इंजरी के कॉज है ये आपके दो बेसिकली दो हिस्सों में बांटे हमने, एक है आपका जेनेटिक कॉज और दूसरा है आपका एक्वायर्ड कॉज। अब जेनेटिक कॉज में आप देख सकते हैं कि यानी कोई जेनेटिक एबनॉर्मलिटी आती है, जैसे डाउन सिंड्रोम हमने एग्जाम्पल में लिखा लिखा है, यानी डाउन सिंड्रोम यानी क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी है, जेनेटिक एबनॉर्मलिटी है। डाउन सिंड्रोम हो, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो, टर्नर सिंड्रोम हो, इनकी वजह से भी सेल के अंदर इंजरी होती है, यानी एबनॉर्मल सेल की फॉर्मेशन होता है या एबनॉर्मल सेल बनती है। लेकिन अगर एक्वायर्ड कॉजेज में देखें, एक्वायर्ड कॉज क्या-क्या हो सकते हैं, जैसे पहला है ऑक्सीजन डिप्राइवेशन, यानी ऑक्सीजन की कमी होना। अब ऑक्सीजन की कमी जिसे आप हाइपोक्सिया कहते हैं या इसीमिया कहते हैं, हाइपोक्सिया के यानी ऑक्सीजन की सप्लाई रिड्यूस हो जाना, ऑक्सी इसीमिया में ऑक्सीजन की सप्लाई रिड्यूस हो जाना, तो सेल इंजरी के ये कारण हो सकते हैं। अगर आप केमिकल एजेंट में देखेंगे जैसे ग्लूकोज है, सॉल्ट है, तो एक्सेसिव ग्लूकोज है, एक्सेसिव सॉल्ट भी हमारी सेल को डैमेज कर सकता है, यानी सेल इंजरी के ये भी एजेंट हैं। नेक्स्ट आप इन्फेक्शियस एजेंट देखेंगे जैसे बैक्टीरिया है, फंजाई है या वायरस है, ये सभी आपके इन्फेक्शियस एजेंट होते हैं जो सेल इंजरी करा सकते हैं। उसके बाद आप इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स, यानी हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो भी हमारी सेल को डैमेज पहुंचा सकता है। जैसे आप देखेंगे anaphylaxis to the foreign protein और एंटीजेनिक प्रोटीन। अब ये जो इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस है इसको आप ध्यान से समझेंगे। नॉर्मली हमारा जो इम्यून सिस्टम है ये हमारी बॉडी के लिए एक डिफेंसिव मैकेनिज्म की तरह कार्य करता है, यानी बाहर के जो पैथोजन्स हैं उनसे हमें प्रोटेक्ट करता है। लेकिन अगर हमारा इम्यून रिस्पॉन्स अनएग्जा ये कह सकते हैं कि अननेसेसरी के कुछ रिस्पॉन्स देने लगे या एग्जैजरेट रिस्पॉन्स देने लगे, या आप ये कह सकते हैं कि किसी भी स्टिमुलस के प्रति बहुत सीवियरली रिस्पॉन्ड करने लगे, तो उस दशा में हमारी सेल को डैमेज हो सकता है, जैसा एनाफाइलेटिक शॉक में होता है। एनाफाइलेटिक शॉक क्या है, यानी जब भी कोई फॉरेन बॉडी हमारे शरीर में एंटर करती है या फॉरेन कोई पैथोजन एंटर करता है, तो उसके प्रति शरीर एक्सेसिव मात्रा में बॉडी के अंदर कुछ केमिकल्स रिलीज करता है और उसकी वजह से सेल के अंदर डैमेज हो सकता है। आप उसके लिए एनाफाइलेक्सिस शॉक वैसे हम अलग से डील करेंगे, लेकिन आप ऐसे समझिए कि this is the exaggerated response of the immune system. Anaphylaxis कुछ और नहीं है, जो भी एंटीजन एंटर किया था आपके इम्यून सिस्टम ने उसके प्रति एक एडवांस लेवल का जो रिस्पॉन्स शो किया है वही आपका एनाफाइलेटिक शॉक होता है, तो उसकी वजह से भी सेल में इंजरी हो सकती है। नेक्स्ट आप देखेंगे कुछ न्यूट्रिशनल एजेंट, जैसे ओबेसिटी के केस में भी सेल के अंदर फैट डिपोजिशन होने की वजह से सेल को डैमेज हो सकता है। नेक्स्ट आप फिजिकल एजेंट देखेंगे जैसे ट्रॉमा है, रेडिएशन है, सेल इंजरी के ये भी कारण है। और जब भी सेल में इंजरी होती है तो उसकी वजह से सेल के अंदर एजिंग होने लगती है, या आप ये कह सकते हैं कि सेल डैमेज होने लगती है। तो इस तरीके से ये आपके सामने मैंने सेल इंजरी क्या है इसके बारे में बात की। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपसे मेन सेलुलर जो इंजरी के ये कह सकते हैं मैकेनिज्म है वो क्या है। तो सेल इंजरी की मैकेनिज्म को आप ऐसे समझिए कि किसी भी सेल में इंजरी होने के कारण क्या हो सकते हैं। सेल डैमेज होने के लिए यानी या तो एटीपी का डिप्लीशन हो रहा हो, यानी अगर सेल को एनर्जी नहीं मिलेगी, एटीपी नहीं मिलेगी, तो उस दौरान भी सेल के अंदर डैमेज हो सकता है। तो एटीपी डिप्लीशन एक कारण है सेल इंजरी का। नेक्स्ट है आपका लॉस ऑफ कैल्शियम होम्योस्टेसिस। अगर कैल्शियम की होम्योस्टेसिस गड़बड़ हो जाएगी, यानी सेल के अंदर जो कैल्शियम का आउटपुट और इनपुट है अगर वो डिस्टर्ब हो जाएगा तो उस दशा में भी सेल के अंदर नेक्रोसिस हो सकती है, सेल डैमेज हो सकती है। नेक्स्ट है आपका ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। अब ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस आप जानते हैं कि अगर सेल के अंदर फ्री रेडिकल्स का फॉर्मेशन ज्यादा हो रहा है तो फ्री रेडिकल्स हाईली रिएक्टिव होने की वजह से सेल को डैमेज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका damage to mitochondria in increase membrane permeability. तो अगर माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में आप देखेंगे तो माइटोकॉन्ड्रिया की वजह से यानी सेल के अंदर डैमेज हो सकता है। आप ऐसे देखिए कि जो आपकी आ, सेल है अगर उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया डैमेज होती है और मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी इंक्रीज होती है तो आप जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया अगर डैमेज होगी तो सेल को एनर्जी की सप्लाई रिड्यूस हो जाएगी, क्योंकि आपकी जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसे पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाएगा, इसका मतलब पावर की सप्लाई जो है बंद हो जाएगी, एटीपी का प्रोडक्शन बंद हो जाएगा, एटीपी मिलना बंद हो जाएगा। तो जैसे हमने देखा एटीपी डिप्लेशन, ये सेल के डैमेज होने का, सेल इंजरी का एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरा आपका मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी, तो मेम्ब्रेन की अगर परमेबिलिटी चेंज हो जाएगी तो उसमें भी, उस दशा में भी सेल के अंदर इंजरी हो जाएगी, यानी सेल डैमेज हो जाएगी। लेकिन अब ये सेल डैमेज होने के लिए कुछ चीजें आपको और समझनी है कि सेल डैमेज होने से पहले कुछ सेलुलर एडेप्टेशन के बारे में समझ लेते हैं। तो सेलुलर एडेप्टेशन क्या है, सबसे पहले आप देखिए, cellular adaptation are the change made by the cell in response to the adverse internal और एक्सटर्नल एनवायरमेंटल चेंज। यानी जो भी आपकी सेल है, आपने उसके प्रति जो रिस्पॉन्स है सेल का, अब सेल एडेप्टेशन का मतलब सेल अपने आप को एडॉप्ट करती है, यानी अगर सेल के पास कोई रिस्पॉन्स गया है तो उस रिस्पॉन्स के अगेंस्ट सेल किस तरीके से रिस्पॉन्ड करती है, यानी जो चेंज हुआ है, हमने अभी देखा कि इंटरनल या एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के चेंज होने की वजह से सेल को डैमेज होता है, सेल के ऊपर जो इफेक्ट होता है उसे हम सेल इंजरी कहते हैं।
लेकिन जो एडवर्स चेंज है उसके प्रति सेल पहले रिस्पॉन्ड करती है। अगर वो रिस्पॉन्ड करेगी उसके आधार पर हम ये देखेंगे कि सेल डैमेज होगी कि उसको एडॉप्ट कर जाएगी। तो जो भी चेंजेस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एक्सटर्नल और इंटरनल एनवायरनमेंट में जो चेंज होते हैं वो सेल को डैमेज ही कर पाए, यानी सेल को इंजर्ड ही कर पाए। उससे पहले कुछ सेल के अंदर चेंजेस होते हैं। चेंजेस के लिए आप एक बार देखिए तो जो सेलुलर रिस्पॉन्स होते हैं टू the cell injury, इसमें आपकी सेलुलर एडेप्टेशन होंगे, सब सेलुलर चेंज होंगे, यानी सेल के अंदर कुछ चेंजेस होंगे जिसे हम अभी देखेंगे। इंट्रासेलुलर एक्यूमुलेशन, यानी सेल के अंदर कुछ चीजें डिपॉजिट होंगी, कुछ सॉल्ट डिपॉजिट होंगे। उसके बाद रिकवरी होती है और अगर सेल इस सारे रिस्पॉन्स को शो नहीं कर पाती है उस दौरान सेल की डेथ हो जाती है। तो कहने का मतलब क्या है कि सेल डेथ में जाने से पहले, सेल डैमेज होने से पहले उसके अंदर कुछ चेंजेस होते हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे आपसे। तो cellular adaptation to the injury, जब भी कोई इंजरी होती है सेल को तो सेल उसके इसमें किस तरीके से अपने आप को एडॉप्ट करती है इसको ध्यान देंगे। Cellular adaptation involve the following change occurring in the cell, यानी सेल के पास जो आपने इंजरी हुई है, सेल में जो डैमेज हुआ है, उसके रिस्पॉन्स में सेल अपने आप को किस तरीके से रिस्पॉन्ड करती है उसके बारे में, उसी को अपन सेलुलर एडेप्टेशन कहते हैं। अब ये जो सेलुलर एडेप्टेशन है ये डिपेंड करेगा आपकी जो भी स्टिमुलस दिया जा रहा है या जो भी एजेंट सेलुलर डैमेज कर रहा है या सेल के अंदर कोई परिवर्तन हो रहा है, उसके आधार पर हमने इस सेलुलर एडेप्टेशन को क्लासीफाई किया है। तो आइए सेलुलर एडेप्टेशन में सबसे पहले देखेंगे आपकी एट्रोफी। अब एट्रोफी जो टर्म है इसको आपको ध्यान रखना है, श्रिंकेज और reduction in size of the cell, यानी किसी भी कारण से, यानी एक्सटर्नल या इंटरनल कॉज की वजह से अगर सेल का साइज रिड्यूस होता है, यानी सेल श्रिंक होती है, तो उस कंडीशन को बोलते हैं एट्रोफी। एट्रोफी के लिए मैंने आपके सामने एक यहाँ पे जो है फोटोग्राफ दिखाया है। इसमें आप देख सकते हैं कि ये नॉर्मल टिश्यू है, यानी नॉर्मल देखो जो है लेग है व्यक्ति की, और अगर ये एट्रोफी हो रही है इसके अंदर तो इसका साइज देख रहे हैं आप रिड्यूस हो गया है, यानी मस्कुलर मास रिड्यूस हो गया है। तो ये एट्रोफी का मतलब है श्रिंकेज और reduction in size of the cell. Next है आपका हाइपरट्रोफी। तो जैसा नाम बता रहा है increase in the size of cell, यानी किसी भी रिस्पॉन्स की वजह से, किसी भी स्टिमुलस की वजह से अगर सेल के साइज में इंक्रीजमेंट होता है तो उस कंडीशन को बोलते हैं हाइपरट्रोफी। नेक्स्ट है आपका हाइपरप्लेजिया। तो हाइपरप्लेजिया में increase in the number of cell, ध्यान रखेंगे हाइपरप्लेजिया में सेल का नंबर बढ़ता है जबकि हाइपरट्रोफी में साइज बढ़ता है सेल का। नेक्स्ट आपके सामने मैंने दिखाया है मेटाप्लेजिया। मेटाप्लेजिया क्या है? Reversible change in one type to another type of cell, यानी एक प्रकार की सेल किसी दूसरी में चेंज हो जाए। उसी तरीके से डिस्प्लेजिया, ये भी आपके एडेप्टेशन है।
लिखा है डिसऑर्डर्ड सेलुलर एडेप्टेशन, यानी जो सेलुलर एडेप्टेशन है वो डिसऑर्डर हो जाएगा तो उसको डिस्प्लेजिया बोलते हैं, यानी अपने स्थान से उसका सेल का हट जाना। अब ये जो एडेप्टेशन है इसको मैंने दिखाया है आपका, जैसे इस डायग्राम में देखेंगे ये नॉर्मल सेल है, अगर इसमें एट्रोफी होती है तो ये साइज में रिड्यूस हो जाएगी, अगर इसमें हाइपरप्लेजिया होता है तो देख रहे हैं आप हाइपरप्लेजिया में नंबर बढ़ जाएगा। अगर इसी के अंदर मेटाप्लेजिया होता है तो आप देख रहे हैं कि ये सर्कुलर सेल से ये स्क्वायर में कन्वर्ट हो रही है, यानी इसका शेप चेंज हो रहा है, एक टाइप की सेल दूसरी में चेंज हो रही है, तो इसे मेटाप्लेजिया कहते हैं। इसी तरीके से हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेजिया, यानी इसमें देखो नंबर भी बढ़ रहा है प्लस साइज भी इंक्रीज हो रहा है, तो साइज का इंक्रीज होना जैसे हमने देखा अभी हाइपरप्लेजिया कहलाता है, सॉरी हाइपरट्रॉफी कहलाता है, और नंबर का इंक्रीज होना हाइपरप्लेजिया कहलाता है। उसी तरीके से हाइपरट्रॉफी देख रहे हैं साइज इंक्रीज हुआ है। अब इसमें आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे मैंने यहाँ एक एग्जांपल दिया है बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरप्लेजिया, जिसे आप बीपीएच कहते हैं, यानी मेल के अंदर खासकर 50-60 साल से ज्यादा जिनकी उम्र होती है उन मेल में एक प्रॉब्लम होती है, यानी प्रोस्टेट का जो साइज है वो इंक्रीज होता है। देख रहे हैं ये नॉर्मल प्रोस्टेट है और ये हाइपरप्लेजिया यानी इसके अंदर साइज इंक्रीज हो चुका है, तो इस तरीके से ये बोलते हैं बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया। और दूसरा आपका मेटाप्लेजिया, जैसे एक टाइप की सेल का दूसरे टाइप में कन्वर्ट होना, one type of cell change into another type of cell. तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं जो भी सेलुलर एडेप्टेशन है, सेल इंजरी के प्रति सेल का जो रिस्पॉन्स है उसको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपसे बात करने वाला हूं जो स्टिमुलस दिया है उसके प्रति सेल कैसे रिस्पॉन्ड करती है। तो मान लो ये कोई स्टिमुलस दिया है नॉर्मल टिश्यू को, नॉर्मल टिश्यू को स्टिमुलस आप जानते हैं, यानी कोई भी एक्सटर्नल एजेंट जो टिश्यू को रिस्पॉन्स यानी उसके प्रति टिश्यू रिस्पॉन्स करे, तो अगर ये स्टिमुलस नॉर्मल है तो इसमें सेल का रिस्पॉन्स आएगा, और अगर सेल रिस्पॉन्स कर रही है, सेल रिस्पॉन्स में आप देख रहे हैं यानी सेल रिस्पॉन्ड कर रही है, इसका मतलब सेल सर्वाइव कर रही है। लेकिन अगर ये स्टिमुलस सीवियर है, जो सेल को स्टिमुलस दिया गया है एक्सेसिव जो इंटेंसिटी का स्टिमुलस है, तो एक्सेसिव इंटेंसिटी का ये स्टिमुलस है, ये सेल को इंजर्ड कर सकता है, सेल के अंदर इंजरी होगी, और सेल अगर इंजरी करके सेल ने कोई एडेप्टेशन नहीं किया, सेल ने कोई रिकवरी नहीं की, तो इस सेल की डेथ हो जाएगी। लेकिन अगर सेल सर्वाइव कर गई और स्टिमुलस जो दिया गया है वो माइल्ड टाइप का है, तो उस माइल्ड स्टिमुलस के प्रति सेल एडेप्टेशन शो करती है, जिसमें मैंने अभी आपसे चर्चा की। ये जो एडेप्टेशन है इसमें सेल आपकी हाइपरट्रॉफी शो कर, कर सकती है, यानी सेल का साइज इंक्रीज हो सकता है, सेल के अंदर एट्रोफी हो सकती है यानी साइज में रिड्यूस हो सकती है, या आपका मेटाप्लेजिया यानी एक प्रकार की सेल दूसरी टाइप की सेल में कन्वर्ट हो सकती है। तो इस तरीके से रिस्पॉन्स यानी स्टिमुलस के आधार पर अगर सीवियर स्टिमुलस दिया जाता है हायर इंटेंसिटी का, तो कई बार सेल इंजरी होकर के सेल की डेथ हो सकती है। बट अगर सेल सर्वाइव कर जाती है और जो माइल्ड स्टिमुलस दिया गया उसी कंडीशन में सेल सर्वाइव करेगी तो उस दौरान ये एडेप्टेशन हो सकते हैं। अब आपके सामने मैंने एक फोटोग्राफ दिखाया है जिसमें आप देख सकते हैं ये नॉर्मल सेल है और ये एडप्टेड सेल है, यानी इसके अंदर रिवर्सिबल देख रहे हैं, रिवर्सिबल सेल इंजरी, यानी सेल के अंदर जो इंजरी हुई थी लेकिन रिवर्सिबल हुई है, यानी ये अपने आप को रिकवर कर गई है। लेकिन अगर इरिवर्सिबल चेंज होता है सेल के अंदर, ध्यान देंगे जो भी स्टिमुलस दिया है सेल के अंदर और उसने कोई चेंज इस तरीके का हुआ कि वो इरिवर्सिबल है, तो उस दौरान सेल की डेथ हो जाएगी। कहने का मतलब क्या है कि सेल का जो स्टिमुलस के प्रति रिस्पॉन्स है उसके आधार पर सेल का सर्वाइवल डिपेंड करता है। तो इस तरीके से अब मैं आपसे आगे बात करने वाला हूं नेक्स्ट चैप्टर यानी इन्फ्लेमेशन और हीलिंग के बारे में बात करूंगा। तो इससे पहले आप लोगों ने मेरी फार्मा की क्लासें कंप्लीट की हैं। अगर आपको ये कोर्स सही लगता है, इसमें मैं इसी तरीके से बेसिक चर्चा करूंगा और आने वाले चैप्टरों में डिस्क्रिप्शन ऑफ इन्फ्लेमेशन, हीलिंग क्या है, किस तरीके से टिश्यू के अंदर हीलिंग होती है, किस तरीके से रिपेयर होता है।